18 साल के रमेश बाबू प्रज्यानंद की वर्ल्ड रैंकिंग 29 है। वो अब तक के सबसे कम उम्र के FIDE वर्ल्ड कप के उपविजेता है। अगर वह यह मुकाबला जीत जाते तो 21 साल बाद कोई भारती यह टाइटल जीतता। प्रज्यानंद की बात करें तो वह 12 साल की उम्र में ही ग्रेंड मास्टर बन गए थे। प्रज्यानंद की सफलता में उनकी मां का बड़ा योगदान है। प्रज्यानंद को भारत सरकार द्वारा अरजुन पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया। प्रज्यानंद ने बहुत कम उम्र में शतरंज के बादशाहों को टक कर दी और उन्हें हरा कर आज इस मुकाम तक पहुंचे, वह तीन साल की उम्र में ही शतरंज से जुड़ गए थे। प्रज्यानानंद की बड़ी बहन वैशाली को भी यह खेल पसंद था और उन्हें देखकर ही प्रज्यानानंद ने शतरंज खेलना शुरू किया वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद